See the third chapter children, my house. तो यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा है जिसका नाम है राहुल. तो राहुल has moved into a new house. तो राहुल कहाँ move हो गया है? राहुल एक नए घर में move out हो गया है. He has brought many things for different rooms of the house. अब क्योंकि उसने नए घर लिया है, तो वो नए-नए things भी तो buy करेगा. तो उसने बहुत सारी things जो है, वो buy करी है. हमें क्या करना है? Match the things correctly to each room. तो हमें यहाँ पर क्या करना है? कि उसने जो-जो चीज़े buy की है, उनको उनके proper rooms में रखना है. तो देखो, सबसे पहले उसने क्या buy किया है? उसने buy की है books. स्टूडियस बच्चा है, पढ़ता है. तो उसने क्या buy की है? Books. तो books कहां जाएंगी? Books will go to the study room. Then उसने buy किया है pillow. Pillow तो हमारा bedroom में होता है. हम बैट पे रखके सोते हैं ना pillow पे. So pillow will go to the bedroom. Then उसने phone buy किया है. अब यह telephone कहां जाएगा? हम जाएदा तर telephone अपने living room में रखते हैं. So it will go to the living room. Then उसने cutlery buy की है. अब fork और spoons तो हमें कहां मिलते हैं? Kitchen में मिलते हैं. So he'll keep them in the kitchen. And then उसने एक bucket भी buy करी है. अब bucket होगी तब भी तो वो ना सकता है. So this will go into the bathroom. Like this. वो अपनी सारी चीज़ें असेंबल करेगा अपने सब rooms में. अपनी सारी चीज़ें वोगी उमें. झाल झाल